श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों 28 अप्रैल 2022 को प्रदोष का व्रत है और दोस्तों प्रदोष के व्रत के दिन आप एक ऐसा उपाय कर सकते हैं जिस उपाय को करने से आपकी जो भी कामना हो भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपकी वह कामना ज़रूर पूरी होगी। क्योंकि प्रदोष व्रत का जो दिन होता है, वो प्रदोष काल का जो समय होता है, वो भगवान भोलेनाथ को बहुत ही प्रिय होता है। पहली बात तो प्रदोष व्रत का दिन ही बहुत प्रिय होता है, उसके बाद प्रदोष काल का जो समय होता है, उस दिन का शाम का जो समय होता है वो भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने का बहुत ही शुभ और अच्छा समय होता है। उस समय अगर हम लोग भगवान भोलेनाथ तो निश्चित ही भगवान भोलेनाथ हम पर अपनी कृपा ज़रूर बरसाते हैं। तो प्रदोष व्रत के दिन आप एक ऐसा उपाय कर सकते हैं जिस उपाय करने से आपकी कोई भी बड़ी से बड़ी मनोकामना होगी वो पूरी हो जाएगी। और ज़रूरी नहीं है कि आप प्रदोष का व्रत रख रहे हो तभी आप इस उपाय को कर सकते हैं। अगर आप प्रदोष का व्रत नहीं भी रखते हैं तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। करना क्या है आपको ध्यान से सुनिए। सबसे पहला उपाय यह है कि आप लोग एक लोटे जल के अंदर कोई सा भी चंदन, लाल चंदन हो या पीला चंदन हो, थोड़ा सा चंदन डालकर शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित करके आइए। कब करके आना है? हो सके तो प्रदोष काल में समर्पित करके आइए प्रदोष व्रत के दिन, और अगर प्रदोष काल में संभव ना हो सके क्योंकि कई सारे मंदिरों में शाम के समय जल नहीं चढ़ाने दिया जाता है, तो आप लोग क्या करें, प्रदोष व्रत के दिन ही सुबह सुबह जो है लाल चंदन का या पीला चंदन का जो जल है वो आप लोगों को शिवलिंग के ऊपर समर्पित करके आना है। जल कैसे बनाना है, एक लोटा जल लो, मतलब एक कलश लो, कोई सा भी कलश ले लो, उसमें जल भर लो, उसमें से थोड़ा सा लाल चंदन डाल दो या तो उसमें थोड़ा पीला चंदन डाल दो, ठीक है, और उसे थोड़ा ऐसे ही मिला लो, है ना, वो आपका चंदन का जल तैयार हो जाएगा। बस इस चंदन को आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित करके आ जाना है। समर्पित करने के बाद भगवान से विनती कर लेना है, हाथ जोड़ के भगवान से प्रार्थना कर लेना है। पहला उपाय यह हो गया। दूसरा उपाय यह है प्रदोष व्रत के दिन का, प्रदोष काल का, कि आप लोगों को 108 चावल के दाने लेने हैं। 108 चावल के दाने लेने के बाद आपको शिवलिंग के ऊपर एक अशोक सुंदरी वाली जगह होती है जो कि जलाधारी के ऊपर होती है। आप जब शिवलिंग की ओर से देखेंगे तो शिवलिंग की ओर का जो सीधा भाग होगा, ठीक है, जलाधारी की ओर का जो सीधा भाग होगा, सीधे हाथ का जो भाग होगा, वो गणेश जी का स्थान होता है, ठीक है, और जो लेफ्ट भाग होगा वो कार्तिकेय जी का स्थान होता है। इन दोनों ही भागों के बीच में जो एक लाइन बनी हुई होती है, नाग देवता बने हुए होते हैं, उस बीच की जगह जो है वो अशोक सुंदरी की जगह होती है। तो उस जगह पर आपको 108 जो है चावल के दाने टूटे हुए नहीं होने चाहिए। प्रदोष व्रत के दिन 108 चावल के दाने गिन के ले जाओ और उस अशोक सुंदरी वाली जगह पर शिवलिंग के ऊपर, जलाधारी के ऊपर समर्पित कर कर आ जाओ और भगवान से वहाँ पर अपनी विनती कर लो। ये उपाय आप प्रदोष काल में करें क्योंकि यह उपाय आप प्रदोष काल में कर सकते हैं। दोनों ही उपाय बहुत अचूक हैं, प्रदोष व्रत के दिन के हैं, भगवान शिव के सबसे प्रिय दिन के हैं, तो करके जरूर देखिए। कोई भी समस्या आती कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।